इस समय एक सन्यासी स्रद्धावनत हैं, इस समय एक परिवारज्यक स्रद्धावनत हैं, इस समय विकासपुरुस श्रद्धावनत हैं, आधिपुरुष के समक्ष, इस समय नए भारत के स्वपनद्रष्टा श्रद्धावनत हैं, और समूचे राष्ट की ओर से भगवान श्री प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी राष्ट कल्याड की कामना कर रहे हैं क्योंकि अस्तो मा सद गमें, तमसो मा ज्योतिर गमें, मृत्योर मा, अम्रितम गमें यह हमारे वेदों में कहा गया है, यह हमारे मनीशियों ने कामना की है। प्रधानमंत्री जो कि नए भारत के अभ्युदय की कामना लेकरी वहाँ पहुचे हैं, पुषपांजली अर्पित कर रहे हैं श्रीराम लला विराजमान को। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समुचे राष्ट की ओर से राष्ट कल्यान की कामना कर रहे हैं, विश्व कल्यान की कामना कर रहे हैं, हमारी ही संस्कृती है जो कि वसुधयव कुटुम्बकम कहती है, हमारी ही संस्कृती है जो सर्वे भवन्तु सुखिना, सर्वे संतु निरामया का मंत्र जप्ती है हमारी ही संस्कृती है जो कि धर्म की जय हो अधर्म का नाश हो इसकी कामना करती है हमारी ही संस्कृती है जो विश्व के कल्यान की प्रार्थना करती है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी श्री राम लला विराजमान के दरवार में दीप प्रज़ना करने के लिए उसे और द्रड़ता और विश्वास प्रदान करने के लिए राष्ट की तरफ से कामना करने के लिए पूजा अर्चना करने के लिए इस समय प्रस्तुत है भगवान श्री राम लला विराजमान के दर्बार में स्वामी सत्रेंद दाश जी ने तिलक लगाकर और अंगवस्त देकर जननायक का अभिवादन किया है और श्रद्धावनत हैं विन्यावनत हैं प्रधानमंतरी समूचे राष्टर की ओर से संत महात्माओं मनीशियों और समूचे नर और नारायन की संकल्पना को साकार करने में लगे समस्त व्यक्ति के सामने अयोध्या उस्तानातन संस्कृति का प्रतीक है जिसने उदार हिर्दय से सभी धर्मों को और संस्कृतियों को शरण दिया अयोध्या की महिमा चारु भूवन में व्याप्त हैं ये भगवान श्रेलक्ष्मी नरायन के साक्षात आवतार की भूमी है ये भगवान शिरी राम के जन्मस्थान की भूमी है अयुध्या की महिमा और गरिमा जगत प्रसिद्ध है और आज जगत गुरु भारत की संकल्पना को अपने मन में सजोए और प्रान प्रण से अहरनिश प्रयासरत प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी भगवान शिरी राम के श्री राम लला विराजमान के दर्बार में पहुँचे हैं राष्टमंगल की कामना करने के लिए। युगो युगो की साक्षी है ये आयुध्या की पावंधर्ती। कहा गया है अयुध्या मथुरा माया, काशी, कांची, अवंधिका, पूरी, द्वारा, वती, चईव, सब तैते, मोक्षदाई का। मोक्षदाई नगरों में सरवरशेष्ट स्थान हासिल है अयुध्या को। विस्व प्रसिद्ध है भगवान श्री राम की नगरी अयोध्या और भगवान श्री राम रामलला विराजमान की परिक्रमा कर रहे हैं, प्रदक्षणा कर रहे हैं, प्रदानमंत्री नरेंद्रमोदी, राश्टनायक नरेंद्रमोदी, परिवराज्यक नरेंद्रमोदी, सन्य हमारी ही संस्कृती कहती है भगवान श्री राम ने अयोध्या की महिमा का गुर्गान करते हुए लक्षमन से कहा कि अपिस्वर्णमई लंका मेना लक्षमन रोचते जननी जन्मभूमिश स्वर्गादपी गरियसी जननी जन्मभूमिश स्वर्ग से महान है और इसके लिए समर्पित तन्मन और प्राण है इसी भावना को आत्मसाथ करते हुए पधानमंत्री नरेंद्रमोदी पहुचे हैं भगवान श्री राम के श्री राम लला विराजमान के दर्वार में आराधना की है रामचरित मानस में गोस्वामी तुलसी दास जी ने उन्होंने कहा कि श्री राम चंद्र क्रिपाल भजुमन हरण भवभय दारुडम नवकंज लोचन कंज मुख करकंज पद कंजारुडम कंदर्प अगडित अमित छवी नवनील नीरद सुन्दरम पत पीट मानहु तडित रुचि सुचि नवमि जनक सुतावरम राष्टमंगल की कामना विश्व कल्यान की कामना जगद गुरु भारत की संकल्पना को साकार करने की संकल्प की सिद्ध के द्रणता और विश्वास को और प्रगल और प्रगाल करने के लिए प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी पहुचे हैं श्रीराम लला विराजमान के दर्बार में और उत्तर प्रदेश के राज्येपाल आनंदी बेन पटेल इस समय श्रीराम लला विराजमान का पूजन अर्चन और आरती करते हुए और इस समय सहगामी हैं सहचर है उत्तरपरदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ प्रदानमंत्री नरेंद्रमोदी के साथ।